Hello friends, welcome to my smart classes. इस वीडियो में जो है हम लोग अधिगम जो पढ़ रहे हैं, इससे पहले एक वीडियो में जो है अधिगम के बारे में बहुत सारी बातों पर चर्चा की जा चुकी है और इसमें जो है हम लोग अधिगम के प्रकार पढ़ रहे थे, उसी क्रम को जो है इस वीडियो में हम लोग आगे बढ़ाएंगे। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो सबसे पहले जो है इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए, जिससे कि सारे वीडियो के नोटिफिकेशन जो है आप तक आसानी से पहुंच सके। तो हम लोग जो पढ़े थे अधिगम, उसके आगे पढ़ेंगे कि अब जो है बहुविभेदन अधिगम, यानी कि उस अगर किसी बालक के पास बहुत सारी वस्तुओं को दे दिया जाए तो वो जो है एक जैसी वस्तुओं को जो है एक समूह में बना सकता है, ठीक ना, यानी कि विभेद कर सकता है, अंतर कर सकता है और इसके द्वारा जो सीखेगा उसे ही जो है बहुविभेदन अधिगम कहेंगे। इस अधिगम को जो है कुछ हद तक जो है गस्टॉन अधिगम के समकक्ष स्वीकार किया जाता है। इस अधिगम के द्वारा व्यक्ति को शाब्दिक तथा अशाब्दिक अधिगम के विभिन्न पक्षों में भेद करना, उन्हें विभिन्न समूहों में पहचानना सिखाया जाता है। यानी कि इस अधिगम में क्या सिखाया जाएगा, शाब्दिक तथा अशाब्दिक। शाब्दिक कहने का मतलब हो गया किसी को जो है शब्द के द्वारा जो है किसी चीज़ को बताना और वो उसके द्वारा जो सीखता है। और एक है कि अशाब्दिक, यानी कि वो बोला नहीं जाएगा लेकिन इशारों के माध्यम से जो है उसे बताया जाएगा, ठीक ना। तो इन सभी चीज़ों में क्या है कि जब बालक इसको सिखाया जाता है तो बालक में क्या होता है कि वो भेद करना और उन्हें जो है अलग-अलग समूहों में जो है करने की क्षमता जो है उसमें आती है बहुविभेदन अधिगम में, और उसे जो है अलग-अलग अंतर करने सिखाया जाता है। जैसे कि किसी बालक को जो है त्रिभुज और आयत में जो है अंतर करना सीखना सिखाया गया, तो इससे क्या हो गया, अगर उस बालक को एक जैसी सभी त्रिभुज आकार और आयताकार चीज़ों को मिला के दे दिया जाए तो वो उसे अगर कहा जाए कि वो जो है त्रिभुज की वस्तुओं को एक तरफ करे और आयत के आकार की वस्तुओं को एक तरफ करे, तो ये क्या होगा, एक तरह से समूह विभेदन होगा। इसी को जो है इसमें सिखाया जाता है। और क्या है कि अंक गणित और बीज गणित में भी अंतर करना इसमें जानता है। इसके बाद है संप्रत्यय अधिगम। इस अधिगम में क्या होता है कि इसमें इसका सर्वप्रथम जो है उल्लेख जो है कैंडलर ने 1964 में किया था और इस अधिगम से तात्पर्य जो है पूर्व अनुभवों, प्रशिक्षण अथवा संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं के आधार पर प्रत्ययों का निर्माण करने से होता है। यानी कि संप्रत्यय अधिगम के अंतर्गत क्या है, उसके पास जो पूर्व के अनुभव होंगे किसी वस्तु के बारे में या फिर जो उसे प्रशिक्षित किया गया है, उन्हीं के आधार पर जो है प्रत्ययों के निर्माण से इस अधिगम का विकास किया जाता है। जैसे प्राणी जो कुछ भी करता है, कहता है, सोचता है या चिंतन करता है अथवा निर्णय करता है, उसे इस अधिगम के जो है महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। अब यहाँ क्या है कि एक मानव जो है बहुत कुछ करता है और साथ ही साथ क्या है, बोलता भी है और सोचता भी है और चिंतन भी करता है। तो ये सब करने का मतलब ही हो गया कि वो क्या है कि अपने अनुभवों के आधार पर ये सब करता है, या फिर जो चीज़ करता है उसके द्वारा जो उसे कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। यही चीज़ क्या है कि बालक भी जब है बहुत कुछ करता है, ठीक ना, बहुत सारे क्रियाविधि करता है या एक्टिविटीज़ पर आधारित बहुत सारे जो है सीखने के क्रम में जो है वो पढ़ता है, या फिर बहुत कुछ जो कहता है या फिर जो वो सोचता है या उसके बारे में जो चिंतन करता है, इन सभी के द्वारा जो है महत्व जो है प्रत्यय का निर्माण होता है। और इसकी जो है इस अधिगम में जो है बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होती है, उसके चिंतन का, सोचने का, बोलने का, इन सभी चीज़ों का जो है बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इसके बाद है सिद्धांत अधिगम। सिद्धांत अधिगम अथवा सिद्धांतों का अधिगम से अभिप्राय सिद्धांतों को समझने से है। यानी कि जब हम लोग किसी विषय को पढ़ते हैं तो उसमें बहुत सारे सिद्धांत होते हैं। जैसे मैथ्स के बुक्स को जब मैथ्स को जब पढ़ते हैं तो उसमें बहुत सारे थ्योरीज होते हैं। तो क्या है कि वो क्या है एक तरह से थ्योरी मतलब सिद्धांतों का जो है एक समूह है, एक के बाद एक सिद्धांत है और सभी सिद्धांतों के आधार पर जो हम लोग गणित विषय को पढ़ते हैं, यानी कि सीखते हैं, लर्निंग। सीधा सा ये है कि अगर हम लोग अलग-अलग सिद्धांत को जान गए तो उन्हीं सिद्धांतों के माध्यम से ही जो है गणित के बहुत सारे प्रश्नों को हल कर सकते हैं। सिद्धांत बताते हैं कि कोई घटना या कोई कार्यविधि क्यों और कैसे होती है। बहुत सारे जो सिद्धांत है वो घटना क्यों और कार्यविधि जो है कैसे हुई, इसी सिद्धांत के आधार पर जो है भावी घटना का अनुभव या अनुमान लगाया जाता है। यानी कि जो सिद्धांत दिया गया है उसमें जो परिणाम निकल कर आए हैं उन्हीं परिणामों के आधार पर जो है अगला कौन सा परिणाम आएगा या फिर घटना होगी, इसी का जो है अनुमान लगाया जाता है। इसके बाद है समस्या समाधान अधिगम, यानी कि जब हम लोग किसी समस्या का समाधान करते हैं, अधिगम का यह प्रकार अधिगम सोपानकी का सर्वोच्च स्तर है।
वो जो सोपानकी हम लोग आठ सोपानकी जो पढ़ रहे हैं, ये समस्या समाधान उसका सर्वोच्च जो है स्तर है। इसमें जो है समस्या समाधान अधिगम में प्राणी अपनी समस्या का समाधान जो है करना सीखता है। जब हमारे पास किसी तरह का समस्या आता है तो हम लोग जो उसका समाधान करने का जो प्रयास करते हैं और बार बार जब प्रयास करते हैं तो उसके द्वारा जो अनुभव या फिर जो अधिगम होता है, ठीक ना, उसी को समस्या समाधान अधिगम कहेंगे। ये सब कुछ जो है एक बालक को सिखाने में भी किया जाता है। यानी कि बालक को अगर हम लोग गणित बनाने दे रहे हैं और वो गणित में बार बार कहीं गलती कर रहा है, वो हर एक स्टेप्स में कुछ ना कुछ सीखता है और उसके आधार पर जो है उसका अधिगम स्तर धीरे धीरे बढ़ता चला जाता है। वस्तुतः समस्या समाधान अधिगम ने ही जाति को प्रगति तथा विकास के पथ पर आगे बढ़ाया है। आज जो मानव जो है इतने विकास के स्तर पर है, इसका सबसे बड़ा जो है हाथ है यही समस्या और समाधान का। और इसको शुरू से समझें, जैसे मानव पहले जंगलों में घुमा करता था तो उसे बहुत सारे समस्याओं का समाधान करना, समस्याओं का सामना करना पड़ता था। तो जब समस्या आया तो उसने क्या किया, उसके समाधान पर सोचना शुरू किया। समाधान पर सोचना शुरू किया तो वो गुफाओं में रहने लगा। गुफाओं के बाद जब बहुत ज़्यादा समूह हुआ तो उसके बाद जो है घर बनाया। तो इस तरह क्या है कि एक समस्या का निदान करते करते जो है उसके अंदर में जो है सीखने की जो है प्रवृत्ति आते जाती है। इसी तरह से क्या है कि हम लोग बच्चों में भी जो है अगर उसको छोटे छोटे समस्याओं को जो है हल करने के लिए दिया जाए तो उसके द्वारा भी जो है वो बहुत कुछ सीखता है। तो अधिगम जो है अंततः हम लोग क्या कहेंगे, अधिगम जो इतना दूर तक हम लोग पढ़ें कि और अधिगम पर जो चर्चा कर रहे हैं तो अधिगम क्या है? तो अधिगम के सोपान या प्रक्रिया जो है ये क्या है? ये विभिन्न अनुक्रियाएं हैं, यानी कि बहुत सारे क्रियाओं के बाद जो है अधिगम की प्रक्रिया होती है। यानी कि एक ही बार में हम लोग कुछ नहीं सीख जाएंगे, बहुत सारी क्रियाएं होंगी उसके बाद ही जो है इसको जो है किया जाता है। इसके बाद है अधिगम क्या है, अभिप्रेरणा भी है। किसी भी कार्य को करने के लिए सबसे पहले मोटिवेशंस आता है, तब हम लोग उस पर आगे बढ़ते हैं। अधिगम जब हमारे अंदर में आ जाएगा तो उससे जो है हम लोग लक्ष्य को भी हासिल करते हैं। और जब अधिगम की ओर जब हम लोग बढ़ते हैं तो समस्याएं आएंगी और समस्याओं का समाधान के लिए जो है हम लोग पुनर्बलन करेंगे, यानी कि बार बार जो हम लोग प्रयास करते हैं उसी को पुनर्बलन कहते हैं। और इन सभी क्रियाओं का अभिप्रेरणा, अनुक्रियाएं, लक्ष्य, बाधाएं, पुनर्बलन, ये सब कुछ जब अधिगम के अंतर्गत हो जाएगा तो हमारे पास जो सबसे बड़ा पूंजी कहा जाए तो वो क्या पूंजी होगा? अनुभवों का संगठन। यानी कि जिस समस्या को हल करने के लिए जो हम लोग पढ़े थे और जिसको लक्ष्य जब हासिल कर लिए तो उसके द्वारा जितना अनुभव हमारे पास हासिल हुआ, उसी अनुभव के आधार पर क्या है कि अगली बार अगर हम लोग करेंगे तो उस अनुभव का जो वहाँ पर हमको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो ये बताया गया है कि किस प्रकार से जो है मानव में जो है ये होता है। तो क्या है कि मानव जो है वो किसी न किसी चीज़ से जो है प्रेरणा हासिल करता है। अगर आप कुछ कैरियर ही बनाना चाहते हैं तो क्या है, सबसे पहले मोटिवेशंस आएगा आपके अंदर में, प्रेरणा आ गया कि हमको कुछ बनना है। इसके बाद क्या होगा, बहुत सारी बाधाएं आएंगी। आप अगर आज से पढ़ना शुरू कीजिएगा तो शुरुआत में आपको बहुत तरह के परेशानियाँ आएंगी, फिर धीरे धीरे क्या होगा कि उन बाधाओं का आप निराकरण कीजिएगा, सही अनुक्रियाएं कीजिएगा, यानी पढ़ने का आदत को डेवलप कीजिएगा। एक बार में नहीं होगा, बार बार उस पर जो है जोर लगाइएगा। तो इसके द्वारा क्या होगा कि आपके अंदर में एक अनुभव आएगा और वो अनुभवों के जो है जो एक संगठन बनेगा उसको आप लगातार बढ़ बढ़ाते चले जाएंगे और अंत में जो है आपको लक्ष्य की प्राप्ति होगी। अगर आप कुछ भी बनना चाहते हैं, सपोज that कि अगर आप इस चैप्टर को पढ़ रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप या तो टेट के किसी एग्ज़ाम को पास करना चाहते हैं, CTET हो, JTET हो, यूपी टेट हो, कुछ भी एग्ज़ाम को पास करना चाहते हैं, तो सबसे पहले क्या हुआ कि आप मोटिवेट हुए कि CTET के एग्ज़ाम्स को पास करना है। अब पास करना है तो आपको तो सबसे पहले क्या है कि बाधाएं आएंगी। हो सकता है आपको Child psychology नहीं समझ में आता तो एक समस्या होगी। इसके बाद आपको मैथ बनाने में दिक्कत आता हो या फिर उसके भाषा क्रम में बहुत सारी चीज़ समझ में नहीं आ रहा, तो आप क्या किए, प्रेरणा आने के बाद बाधाएं उत्पन्न होना शुरू की। तो आप जो है आप पढ़ना शुरू किए, बहुत सारे बुक से पढ़ना शुरू किए, बहुत सारे नोट्स को पढ़ना शुरू किए। इससे क्या हुआ, सही अनुक्रियाएं हुई। और इसके बाद क्या हुआ कि जब आप बार बार कोशिश किए तो उस पुनर्बलन के द्वारा जो है आपने जो उन किताबों को पढ़ने में, उन नोट्स को पढ़ने में जो समय लगाया, उससे आपको एक अनुभव हासिल हुआ। और उससे क्या हुआ कि आपके दिमाग में जो है एक अनुभवों का संगठन ये हो गया। यानी कि कोई तरह का प्रश्न अगर आता है Child psychology में तो उसका सही आंसर कैसे किया जाएगा, इसका एक अनुभव आपको मिलता है। और इसी अनुभव के आधार पर जो है आप CTET के एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं, यानी कि लक्ष्य की प्राप्ति जो है आपकी हो जाएगी।
अब इसमें जो लिखा गया था क्या क्या ये है, तो एम से जो है मोटिवेशंस है, जिसको क्या प्रेरणा या अभिप्रेरणा कहेंगे। पी फॉर पर्सन्स यानी कि आदमी, मनुष्य, प्राणी। वी आर यानी कि वेरियस रेस्पॉन्स, विभिन्न प्रकार की जो है अनुक्रियाएं। बी से बैरियर यानी कठिनाई या बाधाएं। सी आर करेक्ट रेस्पॉन्सेस यानी सही अनुक्रियाएं। आर जो है रेनफोर्समेंट यानी कि पुनर्बलन या प्रबलन यानी कि बार बार कोशिश करना। ओ से ऑर्गेनाइजेशन यानी कि संगठन, और जी फॉर गोल यानी कि लक्ष्य को हासिल करना। यहाँ पर जो शॉर्ट्स में लिखा गया है इसी को जो है नीचे डिस्क्राइब किया गया है। तो ये हो गया सीखने का संबंध। अब है कि इसका निष्कर्ष क्या निकलता है, इस पर हम चर्चा कर ही दिए हैं, फिर भी यहाँ पर बता दे रहे हैं कि सीखने के क्रम में जो है सबसे पहले जो है व्यक्ति किसी न किसी चीज़ से प्रेरणा जो है उसमें जागृत होती है। उसके बाद जो है वो लक्ष्य प्राप्ति हेतु विभिन्न प्रकार की अनुक्रियाएं करता है। यहाँ अनुक्रियाएं करने का मतलब हो गया कि बहुत तरह से वो कोशिश करना शुरू करता है। तो उसे क्या होता है कि रास्ते में बहुत सी बाधाएं आती हैं जिन्हें हटाने का प्रयास जो है वो करता है, जिसमें सीखने की क्रियाएं होती है। उन बाधाओं को जब वो धीरे-धीरे निराकरण करने का कोशिश करता है तो उन्हीं क्रियाओं के द्वारा क्या है वो बहुत कुछ सीखता है। और यह अनुक्रिया ही मनुष्य को जो है पुनर्बलन प्रदान करती है, जिससे मनुष्य जो है आगे बढ़कर लक्ष्य को प्राप्त करता है। तो अब हम लोग पढ़ेंगे कि अधिगम को जो है प्रभावित कौन-कौन से कारक करते हैं। यानी कि जो हम लोग सीखने का प्रक्रिया करते हैं उसमें बहुत सारा ऐसा तत्व होता है कि उसको प्रभावित करता है। तो वो कौन-कौन से तत्व हैं या फिर कारक हैं, तो ये है, एक है कि सीखने की इच्छा। आप अगर किसी चीज़ को सीखना चाहते हैं तो आपकी इच्छा बहुत ही महत्वपूर्ण है, होती है। इच्छा जो है बहुत तेज़ी से भी हो सकता है, बहुत मतलब मतलब बहुत अंदर से जो है सीखने का तीव्र इच्छा जिसको कहेंगे, और बहुत कम इच्छा भी हो सकता है। तो ये दोनों तरह से जो आपको सीखने की जो है प्रक्रिया होगी उसको प्रभावित करेगा। अगर सीखने की का जो है बहुत ही तेज़ इच्छा है तो आप उसको बहुत जल्द सीखना चाहिएगा और बहुत सारे रिसोर्सेज को जुगाड़ कीजिएगा। तो यहाँ पर कह रहा है कि सीखने की इच्छा, यदि बालक को सीखने की इच्छा जागृत हो जाए तो वह यथाशीघ्र किसी विषय वस्तु को सीख सकता है। ये देखा भी जाता है बालक में अगर वो एक बार जो है सीखने की उसमें जो है तीव्र इच्छा होनी चाहिए तो वो बहुत तेज़ी से किसी चीज़ को सीख सकता है। और उसमें अगर इच्छा शक्ति का कमी होगा तो उसे बहुत ज़्यादा जो है उस पर जोर लगाना होगा। इसलिए शिक्षक को जो है बालकों में रुचि एवं जिज्ञासा को जागृत करनी चाहिए। अगर आप शिक्षक हैं या शिक्षक बनिएगा तो ये बहुत ही ज़रूरी होगा कि आप जो है बालकों में जो है उसकी रुचि और जिज्ञासा को जो है आपको जगाना होगा। इसके बाद है प्रेरणा, मोटिवेशंस। यह एक आंतरिक कारक है, यानी कि ये मोटिवेशंस कहाँ से आता है? अंदर से आता है। वो किसी न किसी तरह से अगर मोटिवेटेड हो जाए तो भी जो है सीखने की प्रक्रिया बहुत ही तेज हो जाएगी और मजबूत भी हो जाएगी। वो किसी चीज़ को बहुत तेज़ी से सीख सकता है। इसके बाद है विषय सामग्री। बालकों की जो है विषय सामग्री सहज एवं सरल, साथ ही साथ रुचिकर होनी चाहिए, जिससे बालक आसानी से सीख सके। अगर किसी बच्चे को बताना है तो उसका जो विषय वस्तु वो सरल होना चाहिए, वो पढ़ सके, वो समझ सके, और वो जिस उम्र का है उस उम्र के अनुसार भी होना चाहिए। जैसे हम लोग जैसे जैसे आगे की कक्षाओं में जाते जा चले जाते हैं तो उसमें क्या होता है, धीरे धीरे पिक्चर्स कम होते जाते हैं। और जी, जो नीचे कक्षाओं में जो होता है पिक्चर्स की संख्या ज़्यादा होती है। कारण यही है कि अगर उसको सिर्फ शब्दों को ही दिखाया जाएगा एक छोटे से बालक को, तो वो सीखने की जो है उसमें इच्छा नहीं होगी। लेकिन अगर विषय वस्तु जो है उसके पिक्चर्स को फोटो देखने में मज़ा आता है, तो उससे क्या होगा कि उसके अंदर में जो है एक तरह का मोटिवेशंस भी होगा। और विषय सामग्री सरल होना चाहिए और साथ ही साथ रुचिकर होना चाहिए। विषय सामग्री अनियोजित ना होकर नियोजित होना चाहिए, यानी कि जैसे तैसे वो सजा हुआ नहीं होना चाहिए, एक क्रम में सजा हुआ होना चाहिए। यही चीज़ कह रहा है कि अनियोजित ना होके एक नियोजित ढंग से वो सजा हुआ हो। इसके बाद है शिक्षण विधि। अगर कोई शिक्षक पढ़ा रहा है तो किस विधि का प्रयोग कर रहा है, ये भी बहुत ज़रूरी है। अब तक अगर हम ये सब कुछ मान लें कि उसमें मोटिवेशंस भी आ गया, उसमें सीखने की तीव्र इच्छा भी है और विषय वस्तु भी जो है सरल और सहज है, और शिक्षण विधि अगर सही ना हो तो यहाँ पर भी जो है अधिगम जो है बाधित हो सकता है। इसीलिए एक शिक्षक के नाते जो है आप में जो है शिक्षण विधि का चुनाव बहुत ही मतलब सावधानी से बरतना चाहिए। यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारक है। सीखने की विधि जितनी अधिक रुचिकर एवं उपयुक्त होगी, सीखना उतना ही आसान होगा। यानी कि सीखने की विधि बहुत ही रुचिकर होना चाहिए और साथ ही साथ जो है आसान होना चाहिए। यानी कि जिस विधि को हम अपनाएँ सिखाने के लिए बच्चों को, वो आसान होना चाहिए, वो कर सके ऐसा होना चाहिए। प्रारंभिक कक्षाओं में खेल पद्धति और करके सीखना अधिक बल दिया जाता है। जो नीचे की कक्षाओं में होता है, अगर कहा जाए कि वन टू थ्री तक की कक्षाओं में, फाइव तक की कक्षाओं में जो है, वहाँ पर क्या है कि खेल पद्धति, यानी कि उसको खेलने के द्वारा जो है किसी चीज़ को सिखाया जाए तो बहुत तेज़ी से सीखेगा। उसको लगेगा कि हम एक खेल खेल रहे हैं, लेकिन उससे क्या है कि उसका अधिगम यानी कि लर्निंग स्टेज भी जो है धीरे धीरे डेवलप होता चला जाता है।
इसके बाद है बुद्धि या स्मरण शक्ति, ये भी एक फैक्टर है। किसी बालक में क्या है, किस तरह का आईक्यू लेवल या फिर इंटेलिजेंस लेवल क्या है, या फिर वो कितना समय तक किसी वस्तु को याद रख सकता है। ये तो हम लोग जानते हैं कि दो बालक जो है भिन्न भिन्न प्रकार के होते हैं। तो इस तरह से क्या है कि उसका बुद्धि और स्मरण शक्ति अलग-अलग बालकों में जो है अलग-अलग तरीके का होगा। तो ये जो है अधिक बुद्धिमान बालक जो है कम बुद्धिमान बालक की अपेक्षा जो है किसी विषय को जल्दी सीख लेता है। ऐसा देखा भी जाता है कक्षाओं में कि जो थोड़े तेज तरार बच्चे होते हैं वो बहुत तेज़ी से सीखते हैं, जो कम, थोड़े कम तेज वाले होते हैं उसके अपेक्षा किसी विषय वस्तु पर वो पकड़ जल्दी बनाते हैं। इसके बाद है परिपक्वता। परिपक्वता कैसे है कि शारीरिक और मानसिक दृष्टि से परिपक्व बालक बालिकाएँ सीखने के लिए सदा तैयार रहते हैं। यहाँ पर शारीरिक यानी कि फिजिकली भी जो है वो अच्छा होना चाहिए, परिपक्व यानी मैच्योर होना चाहिए। यानी कि वो जैसे कि कोई बालक अगर बार बार बीमार पड़ रहा है तो भी उसके सीखने में जो है बाधा आ सकता है, या फिर मानसिक दृष्टि से भी जो है यानी कि मेंटली किसी तरह का प्रॉब्लम्स होगा तो भी जो है बाधा उत्पन्न होगा। इन दोनों चीज़ों में अगर वो सही है, उसका शारीरिक और मानसिक दोनों दृष्टि से अगर वो सही है तो वो जो है बहुत तेज़ी से सीखेगा। इसके अलावा है कि शारीरिक स्वास्थ्य, उसका स्वास्थ्य किस प्रकार का रहता है, वो बहुत ज़्यादा अगर बीमार पड़ता है तो भी उसका अधिगम में परेशानी आ सकता है। इसके बाद है सीखने का समय। ये भी सीखने का समय कहने का मतलब है कि बालक का ये नहीं, वो किस उम्र में विद्यालय आना शुरू करता है। अब एक बालक जो है, अब अगर दस वर्ष के अवस्था में अगर वो विद्यालय जाना शुरू करेगा तो भी दिक्कत है उसके लिए, और जो है अगर दो साल का बच्चा जाएगा तो भी समस्या है। उसका सही उम्र में जो है उसे सही कक्षाओं में होना बहुत ही ज़रूरी है, जिससे कि वो, वो वातावरण में जो है अनुकूल अवस्था प्राप्त कर सके और अपने आप को समायोजित कर सके, क्योंकि समायोजन जो है किसी बालक के लिए बहुत ज़्यादा परेशानी का सबब होता है। यानी कि वो परेशानी जो है उसको ज़्यादा झेलना ना पड़े, इसलिए सही समय पर जो है उसका स्कूल में एडमिशन होना भी बहुत ज़रूरी है, जिससे कि वो सही सीख सके। इसके बाद है वातावरण, वो किस वातावरण में रहता है। अगर मतलब दूषित वातावरण में रहेगा तो उसका मानसिक स्थिति सही नहीं रहेगा, शारीरिक स्थिति सही नहीं रहेगा, तो उसका अधिगम में फिर बाधा आनी शुरू हो जाएगा। तो इस प्रकार से क्या है कि अब हम लोग पूरा निचोड़ जानेंगे कि सीखना किसे कहेंगे। तो सीखना जो है ये क्या है, एक अनुभव अर्जित करता है। जब भी कोई बालक कुछ सीखता है तो वो क्या करता है, उसमें जो है अनुभवों का संचार होता है। अभ्यास से जो है स्थिरता आती है। अभ्यास यानी किसी चीज़ को बार-बार अगर प्रैक्टिस किया जाए तो उसमें जो है उसमें स्थिरता आनी शुरू होती है।
प्रेरणा जरूरी है, अगर सीखना है किसी चीज़ को तो आपके लिए मोटिवेशंस बहुत ही ज़रूरी है। या इसी तरह क्या है, किसी बालक को भी अगर सिखाना है तो उसके अंदर में भी जो है मोटिवेशंस को जगाना बहुत ज़रूरी है। सभी में ये जो है सीखने की जो प्रक्रिया है वो अलग-अलग होती है। और ये जो सीखना जो है ये जन्म से मृत्यु तक चलने वाली प्रक्रिया है। कोई ये नहीं कह सकता है कि ये एक समय ख़त्म हो जाता है, चाहे वो किसी भी तरह का मतलब ये पढ़ा लिखा हो चाहे अनपढ़ हो, दोनों में जो है सीखने की प्रक्रिया हर हाल में होती है और वो जन्म से लेके मृत्यु पर्यंत जो है चलता रहता है। और सीखना क्या है, बाह्य होता है, यानी कि ये बाहरी तौर पर देखा जाता है। आप अगर मतलब कोई बालक अगर किसी नए चीज़ को सीखता है तो उसके व्यवहार में भी परिवर्तन आएगा, ये उसमें होगा। मनो शारीरिक होता है, यानी कि मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से, इन दोनों रूपों से जो है सीखा जाता है। और ये जो है एक व्यक्तिगत प्रक्रिया है। तो इस तरह से क्या है कि ये सीखना जो है क्या है, ये पूरा निचोड़ है, इसको याद रखिएगा तो आपको समझने में जो है ये परीक्षाओं में जो है खासकर बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। अब हम लोग थोड़ा सा जानते हैं कि परिपक्वता यानी कि मैच्योरिटी क्या है। परिपक्वता जो है ये जन्मजात एक गुण है, इसको जो है अभ्यास से जो है अप्रभावित रहता है। इसमें कितना हो आप अभ्यास कर लीजिए, उसमें क्या है कि एक बार जब परिपक्वता आ जाएगा तो वो अप्रभावित होता है, फिर कोई बाहरी कारक उस पर प्रभाव नहीं डाल सकता है। और ये क्या है, शारीरिक रूप से होती है और ये निश्चित समय तक रहती है। उसके बाद जो है उसमें जो है जो शारीरिक रूप से जो उसका बढ़ना रहेगा, मैच्योरिटी आना रहेगा, वो एक निश्चित समय तक होता है, उसके बाद वो नहीं होता है। इसके बाद है ये एक प्रजातीय प्रक्रिया है और सभी में समान रूप से ये जो है होता है। और ये क्या है, आंतरिक भी होता है और प्रेरणा इसमें जो यहाँ पर प्रेरणा लिखा गया है, लेकिन ये जो है प्रेरणा होगा, ठीक ना। तो प्रेरणा जो है इसमें जरूरी नहीं है, ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर प्रेरणा होगा। तो परिपक्वता के लिए जो है प्रेरणा की आवश्यकता नहीं है। ये शारीरिक तौर पर आएगा, खाइए पिए आप एकदम अपने आप मोटा ताज़ा हो जाइएगा, सीधा सा बात है। और मैच्योरिटी आ जाएगा। बहुत बार मैच्योरिटी का अर्थ बहुत सारे सेंस में है कि उम्र के साथ में भी जो है मैच्योरिटी आता है, तो ये भी चीज़ वहाँ पर लागू होता है। अब है, अब हम लोग दो शब्दों में जो है अंतर को समझने का कोशिश करेंगे। अब तक जो चर्चा किए हैं उसमें सीखने से संबंधित है। अब जो है रटना एवं सीखने में क्या अंतर है, ये जो है सीखने के जो है क्रम का बहुत ही महत्वपूर्ण ये है।
तो रटना क्या है कि एक बैंकिंग मॉडल कहा जा सकता है। इसके द्वारा क्या है, सूचनाओं को दिमाग रूपी बैंक में जमा किया जाता है। यानी कि किसी चीज़ को दे दिया जाए तथ्य को, वो रट लिया, वो उसके दिमाग में जो है उसको किसी न किसी तरह से जो है उसको जो स्टोर करना है, और जब उससे पूछा जाएगा तो वो अपने उसी स्टोर से निकाल के जो है आपको आंसर देगा। और सीखना क्या है, एक प्रोग्रामिंग मॉडल है, यानी कि इसमें जो है सूचनाओं को जो है एक जो है श्रृंखला के द्वारा जो है अलग-अलग प्रकार से जो है ग्रहण किया जाता है। यानी कि रटने के क्रम में क्या है, कभी पढ़ते पढ़ मतलब अलग-अलग तरीके से, कोई ज़रूरी नहीं है एक क्रम से किसी सूचना को इकट्ठा किया गया, कहीं से भी रट लिए उसको जमा कर लिए। और जब हम लोग सीखने का प्रोसेस करते हैं तो हमारा जो पुराना अनुभव होगा और उसके बाद एक नया अनुभव होगा, उन दोनों को जो एक श्रृंखलाबद्ध तरीके से जो है हम लोग आगे बढ़ाते हैं, यानी कि प्रोग्रामिंग किया जाता है। किसी भी मतलब श्रृंखला में जो है ऐसा नहीं होगा कि छूट जाएगा, वो एक तरीके से जो है उसको बताया जाएगा। और ये एक मतलब श्रृंखलाओं में होगा, सूचनाओं के श्रृंखला के बद में होगा। तो इसी को हम लोग सीखना कहेंगे। रटना जो है, ये रटने से भी बहुत कुछ होता है, ये भी सही बात है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा कारगर नहीं है। रटंत विद्या ज़्यादा कारगर नहीं है। वो किसी विषय के लिए हो सकता है, लेकिन सभी विषयों में ये नहीं चल सकता है। जैसे मैथ्स में रट के क्या कीजिएगा, नहीं कुछ किया तो सेम टू सेम आपको ये समझना है यहाँ पर कि बालकों में जो है किस गुण का विकास करना है। अब जो है अधिगम की विधियाँ, इस पर हम लोग आगे आने वाले वीडियो में जो है बहुत ही विस्तार से चर्चा करेंगे। बहुत सारे मनोवैज्ञानिक होंगे जिन्होंने जो है बहुत सारी विधियाँ दी हैं। तो अधिगम की जो विधियाँ हैं, एक है करके सीखना, जो बालक जो है खुद से करके सीखता है। इसके बाद है परीक्षण करके सीखना, इसके बाद है निरीक्षण करके सीखना। परीक्षण यानी एक्सपेरिमेंट और निरीक्षण यानी किसी वस्तु को देख के जो है सीखना। इसके बाद है बहुत सारा सामूहिक यानी ग्रुप में बहुत सारा जो है गतिविधि कराया जाता है, जैसे कि प्रोजेक्ट विधि, कार्यशाला विधि, सम्मेलन एवं विचार गोष्ठी विधि, वाद विवाद विधि। तो ये सभी जो है अधिगम के अलग-अलग विधियां हैं। इन विधियों पर जो है हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे आने वाले वीडियोज़ में। तो यहाँ पर जो है अधिगम के जितने सोपानिक थे उसके बारे में जान गए, अधिगम क्या है, परिपक्वता क्या है, इन सभी चीज़ों पर जो है हम लोग चर्चा कर लिए हैं। और ऐसा आशा करते हैं कि इससे आप लोगों को लाभ ज़रूर हो रहा होगा। और ये वीडियो जो है आपको जैसा भी लगा हो लाइक शेयर कमेंट्स करके ज़रूर बताइए, शेयर भी कीजिए अपने दोस्तों के साथ में। अगर आपको पसंद आ रहा है तो दूसरों को ही मदद कीजिए, ठीक ना। और आपके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में भी शेयर कीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी बताइए कि, कि एक वीडियो जो है किस तरह से बन मतलब आपको पढ़ने में मदद कर रहा है। Thank you.